हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे क्लास 6, एक्सरसाइज 3.2 3.1 हमने की थी, अब हम करेंगे 3.2 Question No.1, What is the sum of any 2? यह पूछ रहे आपको, What is the sum? Sum क्या होगा, of any 2, कि नी भी 2 का? आगे देखते हैं किसके लिए, first part है हमारा odd number कोई भी 2 odd number लेंगे, तो उन दोनों का sum क्या होगा? odd या even, यह बताना हमें The sum of any 2 odd number is always a even number कभी भी अगर हम किनी भी 2 odd number का sum करेंगे तो वो क्या आएगा? एक even number जैसे 1 और 3 odd number है, 1 प्लस 3 कर देंगे क्या आजाएगा हमारे पास 4, क्या आएगा? 4 4 क्या है हमारे पास एक even number 3 प्लस 7 कर दिया क्या आया? 10 आ गया है, यह भी क्या है? एक even number, इसी तरे कोई और भी लें सकते हो 5 प्लस 7 ले लिया आपने, 5 प्लस 7 क्या आजाएगा? 12 आजाएगा, यह दोनों odd हैं, बट यह क्या है हमारे पास एक even number तो यह हमारे पास एक result है, कि कभी भी किनी भी 2 odd numbers का sum हमेशा क्या होता है? कि even number 2 है even number, और जब भी हम किनी 2 even number का sum करेंगे तो वो भी क्या होगा, even होगा, कैसे? जैसे 4 प्लस 6, दोनों even हैं, 4 प्लस 6 क्या आएगा? 10, यह भी हमारे पास कैसा आया? even number, दूसरा हमने ले लिया, 2 प्लस है, 12 ले लिया हमने तो यह दोनों क्या है? even number दोनों को plus करेंगे, वो भी क्या आएगा? हमें true और false बताना है क्या 3 odd numbers का sum even हो सकता है देखो 1 प्लस 3 प्लस से 5 5 प्लस 3 8 8 प्लस 1 9 क्या आया 9 ये तो even नहीं आया नहीं आया तो हम क्या बोल देंगे false कि कभी भी कि नहीं भी तीन odd numbers का sum हमेशा क्या होता है 9 means odd number कि नहीं भी तीन odd numbers का sum कभी भी even number नहीं हो सकता दो numbers का sum even होगा चार number का sum भी even होगा बटे तीन numbers का sum है odd आएगा next है the sum of two odd numbers and one even number is even sum of two odd number two odd number हमने क्या क्या ले लिया one और है three and one even number और एक हमार पास even number है एक even number ले लिया हमने four three plus one four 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 eight तो वो क्या आया है के even number आ गया है तो ये हमार पास क्या है true next है the product of three odd number is odd किनी भी तीन odd numbers की product है three multiply five multiply one three five जा 15 15 क्या है के odd number और यहां पर हम और भी कुछ लिख सकते हैं two से divide गया 18 यह आया हमार पास nine odd आ गया लेकिन अगर इसकी जिगए हमार पास 12 है 12 को करेंगे two से six पे गया यह कैसा आ गया even तो यह कोई जरूर ही नहीं कि वो odd आएगा वो odd भी आ सकता है वो even भी आ सकता है क्या बोल देंगे इसको false all prime numbers are odd जितने भी prime number है सभी odd है यह हमार पास false है कैसे क्योंकि two एक ऐसा prime number है जो even prime number है two के इलावा सभी prime number कैसे है odd लेकिन two एक even prime number है इसलिए इसको क्या बोल देंगे फॉल्स prime number do not have any factor है प्राइम नंबर है उसके कोई भी factors है नहीं होते है do notות है नहीं हो सकते है हई ईनी factor कोई भी factor नहीं है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि उसके factor नहीं है एक वो खुद होगा और एक 1 होगा यह तो factor ही है उसके तो इसलिए क्या है यह false sum of 2 prime number is always even किनी भी दो prime number का sum हमेशा even होता है सबसे पहले हम उठाते है 2 भी prime number है और 3 भी prime number है 3 plus 2 क्या आया 5 आगया है यह कैसा आया odd है तो क्या बोल देंगे false 2 is the only even prime number अभी मैंने बताया था कि एक 2 ऐसा number है जो even prime number है तो क्या बोल देंगे true all even number are composite numbers है जितने भी even number है सभी कैसे है composite numbers लेकिन ऐसा नहीं है 2 एक ऐसा number है जो prime number है और even भी है और prime है लेकिन नहीं क्या बोल रखा कि एसा even number जो हर एक even number है वो composite है लेकिन 2 भी तो एक even number है बट वो क्या है prime नेक्स्ट है दा प्रोडेक्ट ओफ टू even number is always even प्रोडेक्ट ओफ टू even number कोई भी दो even number मान लिया four or two लिया हमने दोनों की प्रोडेक्ट क्या है एक ये भी क्या आगए एक even number तो क्या बोल देंगे हम इसको true next the numbers 13 and 31 are prime numbers हमारे पास दो number है 13 और 31 दोनों prime number है both these numbers है वो same digit 1 and 3 दोनों में digit same है 1 और 3 find such pairs of prime number up to 100 100 तक ऐसे prime number निकालो जिनके अंदर दोनों digit same है और दोनों क्या दे रहे है कि prime number क्या क्या आएगा हमारे पास से 17 भी prime number है और इसका बुटा कर देंगे 71 वो भी prime number है दूसरा 37 भी prime number है और 73 भी prime number 79 भी prime number और 97 भी prime number तो ये तीन factor आएगे मारे पास up to 100 100 तक ये तीन factor ऐसे हैं जिनके अगर digits को भी हम reverse कर रहे हैं तब भी येगे prime number आएगा next है write down separately the prime and composite number less than 20 20 तक के जो numbers है उनको prime number और composite number को अलग-अलग करेंगे कैसी prime number देखो 1 अमारे पास है कैसा number है जो ना prime के अंदर आएगा ना composite में आएगा किसी में नहीं आता है हमारे पास 1 उसके बाद आता है 2 2 prime number है फिर 3 भी prime number है फिर आएगा 4 4 2 से divide होता है तो उसके factor हो गए इसलिए वो किस में आएगा composite में 5 prime में आएगा 6 composite में क्योंकि 2 के table में भी आता है और 3 के table में भी आता है फिर 7 हमारे पास prime में आएगा 8 composite 9 composite 9 3 के table में आता है इसलिए 9 composite है 10 2 के table में भी आता है 5 के table में भी आता है 11 किसी के table में नहीं आता है इसलिए prime 12 2 की 3 की 6 की 4 की इसलिए composite फिर 13 किसी के table में नहीं आता है 14 2 और 7 के table में आता है 15 3 की टेबल में आता है 5 की टेबल में आता है 16 2 4 8 की टेबल में आता है 17 किसी की टेबल में नहीं आता तो प्राइम हो गया 18 2 की टेबल में भी आता है 9 की टेबल में भी आता है और 19 किसी की टेबल में नहीं है तो इसलिए क्या हो प्राइम नंबर next है, what is the greatest prime number between 1 to 10 1 से 10 तक बड़ा prime number कौन सा है 1 से 10 तक है, अब हम देखते हैं कि 10 से नीचे कौन है 7, 7 ही हमारे पास क्या है कि prime number है जो 1 से 10 तक सब से बड़ा है 9 तो क्या, composite है हमारे पास 7 इस दा greatest prime number between 1 to 10 1 और 10 के बीच में, 7 हमारे पास सब से बड़ा prime number है नेक्स्ट है, express as the sum of two odd numbers है, इसको जो आपको डिजर्स दिये हुए हैं, इनको express करना है, किनी भी दो odd numbers के sum में, 44 को हमने ब्रीक कर दिया, 3 प्लस है, 41 कर दिया, इसी तरह हम किसी और भी form में convert कर सकते हैं इसको, जैसे 39 प्लस है, 5 कर देंगे हम, दोनों odd number है न हमारे पास है, कि इसे भी form में convert कर सकते हैं, हमें शिर्फ क्या दिखाना है, कि 2 odd numbers का sum, 36 को मैंने क्या लिख दिया, 31 प्लस है, 5 लिख दिया, और इसको हम क्या लिख सकते हैं,29 प्लस से 7 भी लिख सकते हैं, next is 24, 24 को आमने 7 प्लस से 17 लिख दिया और क्या लिख सकते हैं, 19 प्लस से 5 भी लिख सकते हैं 18, 7 प्लस से 11 आ जाएगा इसको आम क्या लिख सकते हैं, 9 प्लस 9 भी लिख सकते हैं और उसके इलावा 13 प्लस से 5 भी लिख सकते हैं तो इसी तरह हमें क्या बताना है कि sum of two odd numbers में बनाना है मैं इस number को break करके ठीक है Next है हमार पास question number 7 Given three pairs of prime numbers whose difference is 2 कोई भी तीन prime number बताने हमें जिनका difference क्या है 2 अब देखते हैं क्या क्या है 3 और 5 3 भी prime number 5 भी prime number और दोनों का difference क्या है 2 5 और 7 दोनों prime number हर दोनों का difference भी क्या है 2 उसके बाद 11 and 13 दोनों prime number हर दोनों का difference क्या है 2 यह 3 pair है हमार पास Next है question number 8 Which of the number are prime? इन में से कौन सा number prime है कौन सा number composite है 23 23 किसी की table में नहीं आता Only one की table में आता और 23 की table में आता है इसको हम क्या बोल देंगे prime number 51 51 किसकी table में आता है 3 की table में भी आता है और 17 की table में भी आता है तो इसलिए 51 को हम क्या बोल देंगे note prime 37 किसकी table में आता है 1 और 37 इनहीं की table में आता है इसके इलाव और किसी की table में नहीं आता तो इसको हम क्या बोल देंगे प्राइम नमबर ठीक है, प्राइम नमबर कौन से होते हैं, वो नमबर जो खुद की टेबल में आते हैं, और कमपोजिट कौन से होते हैं, जो इसके इलावा खुद की और वन के इलावा किसी अदर की टेबल में भी आते हैं, उनको हम क्या बोल देते हैं, कमपोजिट नमबर है not prime 26 कि की टेबल में आता है 1 की आता है 2 की भी आता है और 13 की टेबल में आता है 26 की टेबल में आता है तो इसको हम क्या बोल देंगे not a prime next है write 7 conjugative composite numbers continue conjugative का meaning क्या होता है continue लगातार 7 composite numbers less than 100 100 से नीची so that there is no prime number between them जिनके बीच में कोई भी prime number नहीं है यह आपको याद रखना है कि 90 से लेके 96 तक हमारे पास 7 composite numbers है जिनके बीच में कोई भी prime number नहीं है 92 की टेबल में भी आता है 10 की में भी आता है 9 की में भी आता है 91 3 की 7 की टेबल में भी आता है और 13 की table में भी आता है, 92 ये two के table में भी आ गया, तो note prime हो गया, 93 ये three के table में आता है, three, three जाण नमबर क्या होगे 90 से 96 तक साथ ऐसे composite नमबर हैं जिनके बीच में कोई भी प्राइम नमबर नहीं है इसको हमें 3 और प्राइम में एक्सप्रेस करना और भी और प्राइम भी दिखते हैं 21, 21 को हमने ब्रेक किया 3 प्लस 7 प्लस 11 3 प्लस 7, 10, 10 प्लस 11 क्या आजएगा? 21 आजएगा, फिर 31 को ब्रेक किया 3 प्लस 11 प्लस 17 3 प्लस 11 कितना आएगा? 14, 14 प्लस 17, 31 53, 13 प्लस 17 प्लस 23 13 प्लस 17, 30, 30 प्लस 23, 53 61, 19 प्लस 29 प्लस 13 और सम कितना आजएगा? 61 ठीके, यह मारे पास ऐसे नमबर है जिनका सम 3 और प्राइम नमबर में हमने सेपरेट कर दिया इसको Next है, question number 11 Write 5 pairs of prime numbers से, less than 20 हमें क्या लिखना है? 5 prime numbers का pair बनाना है, less than 20 whose sum is divisible by 5, जिनका सम 5 से divisible है अगर 5 से divisible है, तो हमें क्या देखना है? 20 तक only pair कहा तक बनाने हमें? 20 तक है prime number less than 20 less than 20 है तो उसका सम क्या आना ची? 5 भी हो सकता है, 10, 15, 20 यह आना ची ना, मारे पास सम क्योंकि तभी तो 5 से divisible हो गया तो देखो, सब से पहले 2 और 3 2 भी prime number, 3 भी prime number 2 प्लस 3 कितना आया? 5 और 5, 5 से divisible है उसके बाद लिया मैंने 3 और 17 17 प्लस 3 कितना हो जाएगा? 20 और 25 से divisible है उसके बाद हमारे पास आया 5, 5, 5 भी prime number यह 5 भी prime number, दोनों का सम कितना आया? 10 10 हमारे पास 5 से divisible है 7 प्लस 13 7 प्लस 13, 20 हो जाएगा और 25 से divisible है 2 प्लस 13, 15 आजेगा 15 भी हमारा 5 से divisible है यह थे हमारे पास 5 pairs Next is question number 12 Fill in the blanks A number which has only 2 factors Is called a prime number A number, एक ऐसा number Which has only 2 factors जिसके only 2 factors है Is called उसको हम क्या बोलते है के prime number Next है A number which has more than 2 factors एक ऐसा number जिसके factors 2 से ज्यादा है Is called उसको हम क्या बोलते है composite number 1, 1 क्या है Neither prime number nor composite 1 मैंने बताया था ना prime number होता और ना composite Next है The smallest prime number is सबसे चोटा prime number कौन है? 2 The smallest composite number is 4 The smallest even prime number सबसे चोटा even prime number क्या है आपके पास है? 2 यह थी हमारे exercise 3.2 Okay, thank you झाल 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 4 सक्ष झाल 1 झाल झाल झाल